हे गाइज मैं आपको भारत में 1250 इजवी में बने कुनार्क मंदिर में सूर्य घड़ी की सटीक का दिखाने जा रहा हूँ लोग आज भी समय बताने के लिए इसका इस्तिमाल करते हैं मैं आपको समय का पता लगाने वाले टूर गाइट की एक छोटी क्लिप दिखाता हूँ और फिर मैं समझाओंगा कि ये सूर्य घड़ी कैसे काम करती है जैसा कि आप देख सकते हैं सूर्य घड़ी काफी सटीक है और लोग इससे चकित हैं आइए करीब से देखें कि ये कैसे काम करता है सूर्य घड़ी में 8 प्रमुक तीलिया होती हैं जो 24 गंटों को 8 बरावर भागों में विभाजित करती हैं जिसका अर्थ है कि 2 प्रमुक तीलियों के बीच का समय 3 गंटे है आज छोटी तीलिया भी हैं पिरती एक छोटी तीलि दो प्रमुक तीलियों के ठीक बीच में चलती है इसका मतलब है कि छोटी तीलियां 3 गंटे को आदे में बाटती हैं इसलिए एक प्रमुक तीलि और छोटी तीलि के बीच का समय डेल गंटा या 90 मिनट का होता है अब पईये की किनारे पर आप बहुत सारे मनके देख सकते हैं यदि आप ध्यान से देखें तो आप देख सकते हैं कि एक छोटी और एक प्रमुक तीलि के बीच में 30 मनके होते हैं तो 90 मिनट को आगे 30 मनकों से विभाजित किया जाता है इसका मतलब है कि प्रतियेक मनका 3 मिनट को प्रस्तुत करता है मनके काफी बड़े हैं इसलिए आप यह भी देख सकते हैं कि छाया मनके के केंद्र में या मनके के किसी एक छोट पर पढ़ती है इस तरह हम समय की मिनट तक सटीक गर्णा कर सकते हैं सूर्य घडी घडी की विपरीत दिशा में समय दिखाती है सबसे उपर प्रमुक तीली मध्य रात्री के लिए है और यह तीली तीन बजे के लिए है और यह चै बजे के लिए है और आगे इसी तरहां जब मैं धुरी में जानवर की पूच पर एक उंगली या कलम रखता हूं तो छाया पहिये के किनारे पर जाएगी अब मैं केवल उस मनके को देखता हूं जहां चाया परती है हमने पहले जो गड़ित किया था उसका उप्योग करके मैं आसानी से वर्तमान समय को ठीक से मिनट तक बता सकता हूं 750 साल पहले ऐसा कुछ बनाने के लिए खगोल विदो, इंजीनियरों और मूर्तिकारों के बीच कितना समय और समनवय हुआ होगा अब अगर आप गौर से देख रहे हैं तो अभी आपके मन में दो सवाल होंगे पहला सवाल यह होगा कि जब सूर्पूर्व से पच्छिम के और बढ़ता है तो क्या होता है क्योंकि पहिये को दिवार पर उकेरा गया है इस पहिये पर सूरज बिलकुल नहीं चमकेगा हम दो पहर में समय कैसे बता सकते हैं अब कोनार्क मंदिर में एक और पहिया या सूर्पूर्गड़ी है जो मंदिर के पश्चिम की ओर स्तित है आप बस दूसरी सूर्गड़ी का उपयोग कर सकते हैं जो दो पहर से सूर्यास्ट तक पूरी तरह से काम करेगी यह दूसरा और सबसे दिलचस्प सवाल है आप सूर्यास्ट के बाद का समय कैसे बताते हैं जब कोई सूरज नहीं होगा तब सूर्यास्त से अगली सुबा के सूर्य उद्य तक कोई छाया नहीं होगी आखिर मंदिर में हमारे पास दो सूर्य घड़ी हैं जो तब ही काम करती हैं जब सूर्य चमकता है इस सवाल के जवाब में मैं यह बताना चाहता हूं कि कोनार्क मंदिर में ऐसे सिर्फ दो पाहिये नहीं है मंदिर में कुल 24 पाहिये हैं जो सभी सूर्य घड़ी की तरह ही उकेरे गए हैं क्या आपने चंद्र घड़ी के बारे में सुना है क्या आप जानते हैं कि यह चांदनी रात के समय सूरे की घड़ी की तरह ही काम कर सकती है बहुत से लोग सोचते हैं कि अन्य 22 पहियों को सजावटी या धार्मिक उद्देशियों के लिए तराशा गया था और उनका कोई वास्तविक उप्योग नहीं है लोगों ने दो सूरे घड़ीयों के बारे में भी यही सोचा मानिये या ना मानिये लोगों ने सोचा कि सभी 24 पहियों को सिर्फ सुन्दर्ता के लिए और हिंदु प्रतीकों के रूप में तराशा गया था लगभग 100 वर्ष पहले यह ग्यात हुआ कि यह एक सूरे घड़ी थी जब एक व्रिद्योगी को गुप्त रूप से समय की गढ़ना करते देखा गया था जाहिर तोर पर चुनिंदा लोग पीडियों से इन पहियों का इस्तिमाल कर रहे थे और 650 सालों से इसके बारे में कोई और नहीं जानता था उनका कहना है कि जब उन्होंने उनसे अन्य 22 पहियों का उदेश ये पूछा तो योगी ने बात करने से इनकार कर दिया और बस चले गए और सिर्फ इन दो सूरे घड़ीों के बारे में हमारा ग्यान वास्तव में बहुत सीमित है आप देख सकते हैं कि मोतियों के कितने व्रत हैं आप इन सभी सूरे घड़ीों पर नकाशी और चिन्न देख सकते हैं और हमारे पास उनमें से अधिकांश का अर्थ नहीं है उधारण के लिए एक प्रमुक तीली पर की गई इस नकाशी में ठीक 60 मन के हैं ध्यान दें कि कैसे कुछ नकाशी में आप पत्ते और फूल देख सकते हैं जिसका अर्थ वसंत या ग्रीश मकाल हो सकता है ध्यान दें कि कैसे कुछ नकाशीों में आप लीमर्स को संभोग करते हुए देख सकते हैं जो केवल सर्दियों के दौरान होता है इसलिए इन सूरे घड़ियों को विभिन पिरकार की चीजों के लिए पंचांग के रूप में भी इस्तिमाल किया जा सकता था अब अगर हम इन दो सूरे घड़ियों के बारे में इतना जानते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि बाकी 22 पहियों के बारे में हमारा ग्यान कितना सीमित है ध्यान दें कि इन पहियों पर ऐसे सुराग हैं जिन्हें लोग सदियों से अंदेखा कर रहे हैं ध्यान दें कि एक महिला सुभा कैसे उठती है और शीशे को देखती है ध्यान दें कि वे कैसे स्ट्रेचिंग कर रही है ठकी हुई है और सोने के लिए तयार है और आप यह भी देख सकते हैं कि वे रात में यौन किर्या में लिप्ट है सदियों से लोगों ने इन संकेतों को नजरंदाज किया है और सोचा है कि यह हिंदु देवी देवताओं की नकाशी है यह इस बात का भी एक आदर्श उधरण है कि लोग कैसे सोचते हैं कि प्राचीन नकाशी सिर्फ सुंदर्ता या धार्मेक उदेश्यों के लिए है यदि प्राचीन लोगों ने कुछ बनाने में बहुत समय बिताया तो इस बात की बहुत अच्छी संभावना है कि यह है एक मूल्यवान वैग्यानिक उदेश के लिए किया गया था वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब करना न भूले और सभी अपडेट्स पाने के लिए घंटी के पटन को भी प्लिक करें किर्प्यास वीडियो को लाइक करें और मैं आप से जल ही बात करूँगा बाई